Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करने वाले हैं dfccil exam के लिए जो आपका कस्टमर रिलेशन का जो पर्टिकुलर सेक्शन है जो कि 12 question के लिए पूछा जाना है, इसकी हम आज क्लास नंबर 3 करने लग रहे हैं। जिन लोगों ने जाकर के इससे पहले क्लास 1 और 2 नहीं देखी है, पहले जाकर के वो देखो, तभी इस क्लास का आपको फायदा मिल पाएगा। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, कस्टमर रिलेशन की प्लेलिस्ट बनी होगी, वहां से चेक कर लेना, ठीक है। चलो अब यहाँ पर आज का सेशन शुरू करते हैं। और आज मेनली हम क्या, आज आपकी देखो क्लास नंबर 3 है ये, ठीक है। आ, आज आपको क्या करना है, अरे भाई देखो यहाँ पर आपका आज आपको क्या करना है, मेनली हमें पढ़नी है सॉफ्टवेयर हिस्ट्री। देखो इससे पहले आप लोग अभी तक ये तो समझ गए होंगे कि कभी भी अगर हमें अपना सीआरएम अच्छे से बनाना है तो उसके लिए सिर्फ आपका सिंपल नोटबुक पे तो काम किया नहीं जा सकता, हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा, काफ़ी अच्छे सॉफ्टवेयर चाहिए होंगे, या फिर उसके लिए हमें धीमे धीमे जो है टेक्नोलॉजी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई, ठीक है। तो वही हम देखेंगे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कैसे कैसे हुए सीआरएम को लेकर के, और इसमें क्या-क्या नए नए जो है टर्म इंट्रोड्यूस हुए। जब यहाँ पर आप सॉफ्टवेयर की हिस्ट्री पढ़ोगे तभी हमें यहाँ पर इंपॉर्टेंट रेट्स वगैरह पढ़ने पड़ेंगे कि यहाँ पर आपका कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू का जो इंट्रोडक्शन है वो कैसे किया गया, चर्न रेट क्या होता है, क्योंकि आपका जो एग्जामिनेशन हुआ था 2018 में वहां पे यही क्वेश्चन आए थे कि चर्न रेट कैसे कैलकुलेट करें, या फिर उसकी कस्टमर की लाइफ टाइम वैल्यू, यानी कि ये बहुत सारे यहाँ पे टर्म्स होते हैं अलग अलग जिनके <coughs> जिनके आपको क्या पता होने चाहिए, फॉर्मूले पता होना चाहिए कि अलग-अलग फॉर्मूला और फॉर्मूला वो आया कैसे, क्या-क्या उसमें चीजें हैं, समझना पड़ेगा हमें ये सबका सब। समझ में आ रही है बात। या फिर कस्टमर रिटेंशन रेट कैसे निकालते हैं, तो स्टैटिस्टिकली यहाँ पर क्या किया गया, अलग-अलग थ्योरीज दी गई, वो सब हमें यहाँ पे देखनी है। जैसे अगर आपने कभी इकोनॉमी पढ़ी हो तो इकोनॉमी में हम क्या करते हैं, अपने हिसाब से कुछ ना कुछ एक फॉर्मूला आपका सेटअप कर दिया जाता है, फिर उस फॉर्मूला को लगा करके हम अलग-अलग चीजें यहाँ पे निकाल रहे होते हैं। इसी तरीके से आपका यहाँ पर सीआरएम में होता है कि हम यहाँ पे कस्टमर की लाइफ टाइम वैल्यू निकालते हैं, चर्न रेट निकालते हैं, कस्टमर का रिटेंशन रेट निकालते हैं, तो अलग-अलग चीजें हैं, वो हम सॉफ्टवेयर हिस्ट्री के साथ के साथ निपटाते जाएंगे। बात समझ में आ रही है क्या? फटाफट से हाँ बोलो, क्लियर है? चलो फिर मैंने आपको देखो कल यहाँ पर बताया था कि 1975 से लेकर के आपका जो 1980s का अर्ली टाइम हो गया, यहाँ पर बेसिकली आपका क्या किया जाता था, जो आपका एक्सेल शीट यानी कि स्प्रेडशीट बेसिकली हुआ करती थी, वहां पर हम कस्टमर का पूरा का पूरा डेटा जो है फीड किया करते थे। लेकिन ये जो प्रोसेस थी यार बहुत हेक्टिक हो गई, क्योंकि इतने सारे कस्टमर है किसी कंपनी के, तो उनका पूरा का पूरा डेटा रख पाना यहाँ पे पॉसिबल था नहीं। तो एक तरीके से, और अगर एक कम-, अ, एक मैंने स्प्रेडशीट बना दी तो फिर उसे इधर से उधर भेजना बड़ा मुश्किल काम था। और उस टाइम पे मेन फ्रेम कंप्यूटर्स का यूज किया जाता था, जो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स थे उस टाइम पे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर चल रही थी, ये प्रोग्राम यहाँ पे हो रहा था। तो फिर क्या किया गया, यहाँ पे आपका ईयर आ जाता है सबसे इंपॉर्टेंट 1982, ठीक है ना। और यहाँ पे इससे पहले कोई फॉर्मूला हुआ नहीं करता था कि हम किसी भी कस्टमर का रिटेंशन रेट कैसे निकालेंगे, यानी कि हम प्रेडिक्शन कैसे करेंगे। चलो ठीक है यार, हमने यहाँ पे कस्टमर का पूरा डेटा तो रख लिया, लेकिन उसके बेसिस पे आने वाले टाइम में क्या होगा उसके लिए हम प्रेडिक्शन कैसे करेंगे, है ना।
यानी कि हम कैसे पता लगाएँगे कि आने वाले टाइम में हमारे लिए कौन सा कस्टमर इंपॉर्टेंट है, क्या उसके लिए हमें फॉर्मूले लगाने चाहिए। अब जो बेसिक जैसे लेट से मेरी कंपनी है, मैं उस कंपनी का सीईओ बन गया तो मुझे पूरा का पूरा मार्केटिंग की जानकारी तो नहीं होगी, है ना। तो उसके लिए मुझे कुछ ना कुछ कंसल्टिंग फर्म से यहाँ पे अपना जो है कंसल्ट करना पड़ेगा या फिर कोई कंसल्टेंसी फर्म मुझे रखनी पड़ेगी अपनी कंपनी के जो है टचअप में, है ना। तो फिर क्या हुआ यहाँ पर, इसी तरीके से कंसल्टेंसीज फॉर्म होनी स्टार्ट हुई और 1982 में क्या हुआ, केट एंड रॉबर्ट, ध्यान देना, एक थे आपके कौन से, केट कैस्टनबॉम, ठीक है, नाम ध्यान देना, एक थे केट कैस्टनबॉम एंड दूसरे थे रॉबर्ट कैस्टनबॉम, रॉबर्ट कैस्टनबॉम। इन दोनों ने मिलकर के क्या किया, यहाँ पर एक थ्योरी दी और यहाँ पर इन्होंने कुछ फॉर्मुलेज दिए, एक कॉन्सेप्ट दिया पूरा किसका, 1982 में, concept of database marketing, concept of database marketing, ठीक है ना, ध्यान देना यहाँ पर। अब ये डेटाबेस मार्केटिंग क्या है और ये डायरेक्ट मार्केटिंग से थोड़ा सा डिफरेंस डिफरेंट जो है कैसे होती है, ये चीज़ हम थोड़ी सी यहाँ पे देखते हैं और फिर हम आगे चलेंगे। इन्होंने और हाँ, डेटाबेस मार्केटिंग के साथ के साथ इन्होंने एक और टर्म यहाँ पर दिया, कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू, ठीक है ना। इन्होंने इसके साथ एक और टर्म इंट्रोड्यूस कराया, कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू। तो बस यहाँ से हम ये भी समझेंगे कि ये कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू क्या होती है, इंट्रोड्यूस किसने कराई थी। तो फिर ये जो रॉबर्ट कैस्टनबॉम है, ये मैं नाम इतना इंपॉर्टेंट क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि हुआ क्या यहाँ पर, कलर को चेंज करेंगे, देखो ईयर था आपका 2002, ठीक है ना, कौन सा ईयर की बात करने लग रहे हैं हम, 2002 ईयर की बात करने लग रहे हैं। इस ईयर में क्या किया गया, जो रॉबर्ट कैस्टनबॉम थे, रॉबर्ट कैस्टनबॉम, इनको यहाँ पर एक हॉल ऑफ फेम में इंक्लूड किया गया। किसमें किया गया, 2002 में, जो डीएमए हॉल ऑफ फेम है, ठीक है ना, डीएमए हॉल ऑफ फेम। अब ये डीएलए हॉल ऑफ फेम क्या होता है, यहाँ पर जितना भी जिसने मार्केटिंग को लेकर के या फिर आपका डायरेक्ट मार्केटिंग हो गया, इसमें जिसने सबसे ज़्यादा अच्छा काम किया होता है उसको डीएमए हॉल ऑफ फेम में जगह दी जाती है, ठीक है। तो 2002 में रॉबर्ट कैस्टनबॉम को इसमें इंक्लूड किया गया, ठीक है, किसमें इनको एंट्री मिल गई डीएमए हॉल ऑफ फेम में। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर अब समझते हैं फिलहाल इन्होंने जो टर्म दिया था, कॉन्सेप्ट दिया था डेटाबेस मार्केटिंग का, वो कहाँ से आया। तो अभी जो आप देख रहे हो ना, ये जो अभी सीआरएम का फॉर्मेट देख रहे हो, सीआरएम में आपको क्या होता है बेसिकली, यहाँ पे आपका कस्टमर का डेटाबेस कहाँ से आता है, है ना। तो वो सब जो डेटाबेस इकट्ठा करते हैं या फिर ये सारी की सारी चीजें होती है ना सीआरएम में जो अभी हो रहा है, तो उसका इंट्रोडक्शन इन्होंने ही कराया था क्रिस्ट, क्रिस्टन बॉम ने। इन्होंने क्या बोला, अपनी कॉन्सेप्ट जो इन्होंने दिया डायरेक्ट डेटाबेस का, डेटाबेस मार्केटिंग का सॉरी, तो उसमें इन्होंने क्या बताया कि आप क्या करो, कस्टमर का जो भी आपका मेल वगैरह है, ठीक है ना, आप कस्टमर का पहले डेटा लो, उसका ईमेल आईडी लो या फिर उसका जो टेलीफोन नंबर है वो आप पूरा का पूरा लो।
और उसकी जो भी डिटेल्स हैं, उसके, उसने आपकी कंपनी से अगर कोई सामान वगैरह खरीदा है उसकी वो सब आप डिटेल अपने पास में लेकर के रखो। फिर आप उसके बेसिस पे क्या करो, अपनी जो सेल्स फोर्स है आपकी, यानी कि जो आपकी सेल्स करने वाला यूनिट है आपकी कंपनी का, उसे फिर आप उसके पास में लगाइए। अगर वो आपका अच्छा ट्रस्टेड कस्टमर है तो आप उसे कुछ ऑफर वगैरह दो जिससे कि वो और भी लोगों को सजेस्ट करे और वो, वो आपकी, आपकी ही कंपनी से जो है और दूसरे मटेरियल लेना स्टार्ट करे, ठीक है। तो ये वाली चीज़ इन्होंने बताई। तो ये वाली तो बेसिकली हो गया आपका डेटाबेस मार्केटिंग। अच्छा, डेटाबेस मार्केटिंग थोड़ा सा काफ़ी ज़्यादा ये लेंदी हो जाता है, लेकिन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो समझाने वाली बातें हैं वो देखते हैं। तो आप बस इतनी सी बात समझ लो, आपको जितने भी यहाँ पर ईमेल आते हैं ना, कुछ भी आपको ईमेल वगैरह आते होंगे, डॉक्टर बत्रा का मुझे पहले बहुत आता था, ठीक है, तो ईमेल वगैरह बहुत आते रहते हैं, या फिर आपको जो भी जंक कॉल्स आती हैं, या फिर आपको जो भी आपका गूगल फॉर्म वगैरह भरवाए जाते हैं, जो भी आपसे एड्रेस आपका लेकर के ले लिया जाता है कहीं कहीं पर, और आप किसी भी वेबसाइट पर लॉगिन करते हो तो कहीं कहीं वो आपसे रजिस्ट्रेशन करने को मांगते हैं कि अगर आपको ये फाइल डाउनलोड करनी है तो आप रजिस्टर करो। तो वो सारी की सारी चीज़ें जो है ना, वो सभी का सभी पार्ट होता है आपका किसका, डेटाबेस मार्केटिंग का, ठीक है। ये क्या होता है आपका डेटाबेस मार्केटिंग का पार्ट होता है, यानी कि आपका जो डेटाबेस है वो कंपनी को पूरा का पूरा चाहिए होता है। अरे क्लियर है क्या, इतनी सी बात समझ आई आपको छोटा मोटा कि डायरेक्ट डेटाबेस होता, डेटाबेस मार्केटिंग आपकी क्या होती है। फिर यहीं से आपका जो डायरेक्ट मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट है वो इससे ही लिंक्ड है, लेकिन हम उस पर नहीं जाएंगे अभी। अभी हमें थोड़ा सा फोकस करना है सीआरएम पे, ठीक है ना, और वो आपके लिए अभी ज्यादा कुछ खास नहीं है, वो हम मार्केटिंग जब देखेंगे तब पता चलेगा उसके बारे में। अब देखो इन्होंने यहाँ पर एक दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म दिया, कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू। अब ये समझो ये क्या होता है, यहाँ से question आपके बहुत पूछे जाएंगे। कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू है ना, ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और पिछला लास्ट ईयर में यहाँ से जो है आपका चर्न रेट वगैरह से question पूछे गए थे। कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू समझते हैं थोड़ा सा ध्यान से, आप बिल्कुल बिल्कुल ध्यान आपका यहाँ पे होना चाहिए सामने। अब सबसे पहली बात यहाँ पर जो आपकी कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू होती है, इसको दो तीन नामों से और जाना जाता है। अगर आपको ये लिखा आ जाए कि लाइफ टाइम कस्टमर वैल्यू, तो ये भी एक ही चीज़ है, ठीक है ना। लाइफ टाइम को आगे लगा देंगे तो इसको तो मैं क्या ही लिखूं, life time customer value LCV लिखा दिख सकता है, सीएलवी दिखा, लिखा हुआ आपको दिख सकता है, और फिर आपको यहाँ पे लाइफ टाइम वैल्यू, अकेला लाइफ टाइम वैल्यू भी कहीं कहीं लिखा दिख सकता है, लाइफ टाइम वैल्यू। क्लियर है? तो सीआरएम में जहां भी हम इसकी बात करेंगे सारी की सारी एक ही चीज के, एक ही चीज को जो है पॉइंट आउट करती हैं। ये चीज आपको क्लियर हो रही है ना? चलिए अब इसके बारे में समझते हैं, बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है ना। थोड़ा सा भी आप पॉइंट मिस करोगे ना, अब मैं कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू को हर जगह क्या लिखूंगा, सीएलवी लिखूंगा, और इसका एब्रीविएशन भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो एब्रीविएशन जहां जहां मैं बता रहा हूं ना, वो बताने का पर्पज यही है कि ये अगर आपसे एब्रीविएशन पूछ लिया तो वो याद होना चाहिए एग्जाम टाइम पे। चलिए अब ये जो कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू है ये बेसिकली क्या है, अब ध्यान से समझना, ठीक है ना, बिल्कुल यहां पे ध्यान लगा दो।
मैंने यहाँ पर एक पर्सन को देखा, ठीक है, एक पर्सन देखा, मैंने अपना एक कस्टमर को उठाया, क्लियर है, ध्यान से देखना, मैंने अपने एक कस्टमर को उठाया, फिर मैंने देखा कि अरे भाई मेरा ये जो कस्टमर है ये फाइनेंशियली कैसा है, यानी कि आगे। अब ध्यान देना, जब भी हम बात कर रहे हैं सीएलवी की तो ये हम हमेशा फ्यूचर के एस्पेक्ट में लेके बात करते हैं, यानी कि हम भविष्य के बारे में बात कर रहे होते हैं, ठीक है ना। जब भी हमें अपनी कंपनी, ये देखो मेरी एक कंपनी है, मुझे अपना देखना है, अपने भविष्य वाले ग्राहक चाहिए मुझे कि मेरे भविष्य में कौन कौन से अच्छे ग्राहक बन सकते हैं या फिर अच्छे कस्टमर मेरे इन फ्यूचर कौन कौन से बन सकते हैं। तो मैंने देखा है कस्टमर को और फिर मैंने क्या देखा कि मुझे फाइनेंशियली जो है कितना फ्लो इस कस्टमर से आ सकता है मेरी कंपनी में, क्लियर है। तो उसको मैं कैसे मेजर करता हूं, आपका कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यूज। इसका ना एक थोड़ा सा मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगा तो ज्यादा क्लैरिटी आएगी। आपको जो भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी मिलती है, जो भी आपको लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी मिलती है, या फिर आप कह लो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के अलावा एक और सर्विस हो जाएगी आपको, जैसे लो लोन दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी है या फिर ये जो लोन है वो आपको किस बेसिस पे दिया जाता है? ऐसा तो है नहीं कि आपका पहले वो क्या देखता है, आपको अगर उसे कोई किसी को लोन देना है तो वो क्या देखेगा, अगर आपके पास कोई अच्छी खासी जॉब है आपकी तो वो आपको लोन देगा, है ना। जिस सैलरी अकाउंट में आपके सैलरी का पैसा आ रहा होगा उसके बेसिस पे ही तो वो लोन देगा। यानी कि उसने क्या देखा कि ये जो अगला मेरा कस्टमर बैठा हुआ है इसका जो आगे फाइनेंशियली फ्लो है वो कैसा है, अगर वो अच्छा होगा तो भी तो मैं आपको, तभी तो आपको लोन दिया जाएगा। बैंक आपको लोन तभी तो देगा जब उसे थोड़ी सी श्योरिटी मिलेगी कि हाँ भाई तुम्हारे पास इनफ पैसा आ रहा है, लेट से तुम्हारी सैलरी जो है हर मंथ की थर्टी, लेट से थर्टी के पर मंथ है, ठीक है ना, थर्टी के पर मंथ है और आप लोन लेने चले गए उसके पास में टेन लाख का, तो वो ईएमआई कितने की बना के देगा आपको? यहाँ पर अराउंड फिफ्टीन से लेकर के सिक्सटीन के की वो पर मंथ की यहाँ पर ईएमआई बना करके दे रहा होगा। अरे बोलो हाँ, क्लैरिफाई हो रही है क्या चीज? तो यहाँ पर आपको जो उसने ईएमआई बना के दी है वो किस बेसिस पे दी है कि आपकी जॉब है, एक जॉब आपकी सिक्योर है, और वो क्या देखेगा कि आप कितने टाइम से जॉब करने लग रहे हो, आपको टाइम जॉब में लगे हुए थोड़ा टाइम हो गया या नहीं हो गया, आपकी जॉब थोड़ी सी परमानेंट है या नहीं है। इसलिए जो गवर्नमेंट इंप्लॉईज होते हैं ना उनको यहाँ पर लोन वगैरह काफी जल्दी मिल जाते हैं, क्योंकि उनकी जो यहाँ पे जॉब सिक्योरिटी होती है वो बहुत ज्यादा होती है। तो कभी भी अगर मैं आपसे बात करूंगा सीएलवी की, तो आपको कभी भी पूछा जाए कि कौन सा टर्म जो है वो कंपनी फ्यूचर एस्पेक्ट को देखते हुए यहाँ पर यूज करती है, तो वो टर्म होता है सीएलवी। इतनी सी बात यहाँ पे समझ में आई क्या? फिर हम इसका फॉर्मूला भी समझेंगे। अरे यहां तक क्लैरिफाई हो रही है चीज? अच्छा, अब ये जो हमने सारी की सारी इंफॉर्मेशन देखी ये हमारा सीएलवी नहीं होता है, ठीक है ना। ये तो मैंने आपके माइंड में बस डालने को एक चीज बताई थी जिससे कि आपको ये पता चल जाए कि हमारा फ्यूचर, जैसे अगर हम किसी कंपनी, कोई कंपनी जो है कस्टमर को कैसे देख रही होती है एज अ फाइनेंशियल फ्लो, ठीक है ना। अब अगर हम यहाँ पे देखते हैं, देखो सीएलवी के लिए मैंने पहला एस्पेक्ट क्या बताया कि भाई फाइनेंशियल फ्लो देखते हैं कि भाई कस्टमर का कैसा क्या फाइनेंशियल फ्लो है। लेकिन यहां पर एक चीज समझना, जो लाइफ टाइम वैल्यू होती है ना किसी भी कस्टमर की, वो क्या होता है बेसिकली, वो होता है कि मेरी कंपनी है, ठीक है ना, जो एक अमाउंट है, समझना पहले इसकी डेफिनेशन को, total amount, total amount expected, total amount expected to be <coughs> To be spent, expected to be spent on the products, on the products by a customer, on the products by a customer, ठीक है ना। तो यहाँ पर बेसिकली ये क्या होता है, फाइनेंशियल फ्लो देखा जाता है किसी भी कस्टमर का, किस लिए, क्योंकि ये जो है आपका एक टोटल अमाउंट होता है जो कि एक कस्टमर, अ, जो आगे देखो होता क्या है बेसिकली, लेट से मैंने एक कस्टमर को अपनी दुकान पे बुलाया, ठीक है, और मैंने उसे कॉफी पिलाई, ठीक है ना, कॉफी पिलाई, मेरा इनॉग्रेशन डे था, मेरी मैंने दुकान अभी नई नई खोली और लेट से मेरी कंपनी या फिर मैंने कोई एक फ्रेंचाइजी खोली, तो उसे बड़ा, अ, बड़े, अ, कॉन्सेप्ट की जगह मैं छोटा सा बता रहा हूँ, मैंने अपनी, अ, यहाँ पे कॉफी की शॉप खोली और पहले दिन इनॉग्रेशन के डे मैंने उसे फ्री कॉफी पिला दी। अब वो जो मैंने कस्टमर बुलाया ना, मैंने बहुत देख समझ के बुलाया, मैंने उसका थोड़ा सा पहले फाइनेंशियल फ्लो देखा कि अरे भाई ये कस्टमर के पास में पैसा तो है, और फिर मैंने उसका क्या देखा कि इसको जो है कॉफी पीने की आदत भी है, है ना। अब ये सब चीजें, ये सब डेटा कहाँ से मिलता है? अच्छा एक चीज समझो, आपको ना कई बार दिखता होगा एडवर्टीजमेंट आ रहे हैं या फिर सर्वे वगैरह आपसे फिल करने को आते रहते हैं, या फिर आप जो गूगल में यहाँ पर सर्च करते हो आपका बोलते हैं ना कि डेटा लीक हो गया, डेटा लीक हो गया, तो वो कौन सा डेटा लीक होता है? वो यही होता है कि गूगल पे आपने क्या क्या सर्च किया, आपको किस टाइप की चीजों में ज्यादा इंटरेस्ट है। अगर आप बार बार वहां पे कॉफी का, कॉफी के लिए आप खरीदने के लिए सर्च करते हो, कॉफी बीन्स देखते हो कैसी होती हैं, कॉफी से रिलेटेड आपने एक दो वीडियो देख ली, सर्वे में आपसे पूछ लिया, फिर आपको सर्वे आपको दिखाया जाएगा किसी एडवर्टीजमेंट में कि ये सर्वे आपको दिया जा रहा है, बताओ आपको कॉफी पीना ज्यादा पसंद करते हो या फिर टी पीना ज्यादा पसंद करते हो, तो आपने कॉफी पर टिक मारा। वो जो डेटा है ना, अब मेरी कॉफी वाली कंपनी है या फिर मेरी कॉफी की काफी बड़ी यहाँ पर फ्रेंचाइजी है, तो मैं वो डेटा उठाऊंगा, जिन जिन कस्टमर को कॉफी पसंद है उनका देखूंगा, भाई उनका ये ये हिसाब किताब है, चलो ठीक है, ये लोग क्या क्या चीजें खरीदते हैं उसके हिसाब से मुझे उनका फाइनेंशियल फ्लो चलेगा, पता चलेगा। फिर मैं उस कस्टमर को क्या करूंगा, उस कस्टमर को अपनी शॉप पे लाने की कोशिश करूंगा। कैसे कोशिश करूंगा, उसे अलग अलग ऑफर दूंगा कि अगर आप मेरे पास में आओगे तो आपको ये ऑफर मिलेगा। अब मैं ये ऑफर क्यों दे रहा हूं उसे, क्योंकि मुझे पता चला कि इसकी जो सीएलवी है ना, यानी कि इसकी जो कस्टमर लाइफ वैल्यू है वो मेरे लिए काफी ज्यादा है, क्योंकि अगर ये मेरी शॉप पे आकर के एक बार कॉफी पी गया तो हो सकता है ये बार बार आएगा, और अगर बार बार ये अपनी लाइफ में आता रहा तो मेरे पास में जो ये कस्टमर होगा ये पूरा रिटेन हो जाएगा। इस तरीके से ये एक हाइपोथेटिकल, यानी कि हमने ये जो है एक फॉर्मूला बना लिया कि चलो ठीक है, इस तरीके से कस्टमर को गेन करना होता है। तो बात समझ रहे हो, ये जो सीएलवी है ये फ्यूचर के लिए जो कस्टमर है उनको कैसे टारगेट करना है, उनका हमने एक यहाँ पर एक्सपेक्टेशन रख ली, यानी कि एक अनुमान लगा लिया कि ये जो अगला कस्टमर है ये हमारे प्रोडक्ट पे कितना खर्चा कर रहा होगा। अरे बात समझ में आ रही है क्या यहां तक, क्लियर है? तो ये आपका बेसिकली सीएलवी होता है। अब इसका एक जो है आपका पर्टिकुलर फॉर्मूला भी होता है, वो भी हमें देखना पड़ेगा। तो धीमे धीमे करके जब ऐसी चीजें ऑब्जर्व की गई, एक फॉर्मूला यहाँ पे आपको इंट्रोड्यूस किया गया। अच्छा ये चीज ध्यान में रखना आप यहाँ पे, ये जो सीएलवी होता है यही तो आपका सेगमेंटेशन करता है। अगर आपसे पूछ ले कि मार्केट में या फिर जो मेरे कस्टमर्स हैं उनका सेगमेंटेशन कौन सा यहाँ पर एक पर्टिकुलर टर्म करता है, तो सेगमेंटेशन कौन करता है, सीएलवी करता है। अच्छा सेगमेंटेशन का मतलब समझ रहे हो, जैसे कि मेरे कस्टमर हैं उनके बीच में अगर मैं कहूं विभाजन कौन कर देगा, हिंदी में क्या बोलते हैं, विभाजन।
बात समझ रहे हो भाई, क्या कर दिया विभाजन। अब लेट से मेरे लिए कोई कस्टमर है भाई, वो डेली डेली आता है, ठीक है, डेली डेली उसे चीज का यूज करना पड़ रहा है और वो आगे भी यूज करता रहेगा। लेट से मेरी कंपनी का उसने सोप खरीदा, अब मैं उसे बार बार अप्रोच ऐसे करूंगा कि भाई मेरी कंपनी का फिर से सोप ले लोगे तो तुम्हें एक सोप फ्री मिल जाएगा, तो फिर वो फिर से मेरे पास आएगा, यानी कि उसकी कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू कुछ ज्यादा हो गई मेरे लिए। फिर इसी तरीके से मैं दूसरा कस्टमर देखूंगा, मैं देखूंगा अरे ये तो भाई क्या करता है, वन ईयर में मेरे से बस थर्टी सोप लेता है, तो इसकी कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू मेरे लिए ज्यादा नहीं है, तो मेरे लिए ये वाला कस्टमर ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाला कस्टमर थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है। तो एक तरीके से मैंने क्या कर दिया, कस्टमर्स का विभाजन कर दिया, यानी कि सेगमेंटेशन कर दिया। अगर question आता है कि जो सीएलवी है वो किस लिए यूज किया जाता है, for the segmentation of the customers, समझ में आ रहा है। चलिए सीएलवी का यहां पर अब हम फॉर्मूला देखते हैं कि कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू निकालने का फॉर्मूला क्या है। तो ये होता है रिटेंशन रेट, रिटेंशन रेट। अच्छा, रिटेंशन रेट भी मैं आपको अभी समझाऊंगा क्या होता है, टेंशन नहीं लेनी, एक बार फॉर्मूला देख लो इसका। वन प्लस का डिस्काउंट रेट, वन प्लस का डिस्काउंट रेट, और इससे आप माइनस कर दो रिटेंशन रेट को, ठीक है ना। क्या माइनस कर दोगे, रिटेंशन रेट को माइनस कर दो। तो ये बेसिकली आपका कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू का फॉर्मूला यहां पर निकाल के दिया गया। ये बात आपको यहां तक समझ में आती है क्या? क्या क्या customer life time value basically होती है क्या? ये बात तो आपके दिमाग में थोड़ी सी घुस पाई है। तो कहानी हमारी यहां से शुरू हो रही थी कि इन्होंने जो क्रिस्टन बॉम है, इन्होंने जो है बेसिकली यहां पर इस टर्म को इंट्रोड्यूस करा दिया था। कौन से ईयर में? ये ईयर था आपका 1982। लेकिन हुआ क्या, इन्होंने यहाँ पे कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू वाला ये जो टर्म था इसे इंट्रोड्यूस तो करा दिया, यानी कि ये टर्म तो दे दिया, लेकिन फिर आपका यहाँ पर आती है एक और इंपॉर्टेंट चीज कि आपका ये जो सी, ये जो आपका सीएलवी मॉडल है, यानी कि कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू का जो मॉडल है, ये सबसे पहले यहाँ पर कौन सी कंपनी ने यूज किया या फिर कौन सी कंसल्टेंसी ने यूज किया, तो ये यूज किया था एज कंसल्टेंसी ने, ठीक है ना, Edge consulting, Edge consulting agency, consulting agency, और फिर दूसरी थी ब्रांड साइंस नाम की, ठीक है। तो ये जो है ये दो आपकी कंसल्टिंग एजेंसीज थी जिन्होंने ये जो पूरा का पूरा कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू का मॉडल है यूज किया। कौन, कब, कौन से ईयर में यूज किया था, तो वो नाइनटीन नाइंटीज़ के टाइम पर किया था, ठीक है ना। चलिए ये वाली चीज आपको क्लैरिफाई हो रही है क्या यहाँ तक, कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू क्या होती है। अब हम यहाँ पर एक और बात करेंगे, एक, एक ये तो हो गया आपका कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू, फिर आपका एक होता है क्या, सीपी होता है, ठीक है ना। क्या होता है सीपी, ये होता है customer profitability, customer profitability, profitability. अच्छा, इसके बारे में मैंने आपको कल थोड़ा सा बताया था। अब इसके बारे में हम और चीज देखते हैं। मैंने आपको सीएलवी के बारे में क्या बताया, हमारे फ्यूचर में कौन-कौन से कस्टमर हमारे लिए वैल्यूएबल रहेंगे वो हम अपना जो है सीएलवी के थ्रू ढूंढते हैं, यानी कि कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू के थ्रू ढूंढते हैं। लेकिन सीपी क्या होता है, अगर अब हमने देखो लेट्स से हमारे पास में कुछ कस्टमर थे, हमने फ्यूचर के लिए तो ढूंढ लिए कि चलो फ्यूचर के लिए अपने पास ये ये कस्टमर अच्छे हैं, लेकिन अगर हमें थोड़ा सा देखना हो पीछे मुड़ के कि मेरी कंपनी के लिए अभी तक कौन कौन से कस्टमर एक्चुअली में बेनिफिशियल रहे हैं, है ना, कौन कौन से ऐसे कस्टमर हैं जो कि मेरी कंपनी के लिए एक्चुअली में बेनिफिशियल रहे हैं, यानी कि यहां पर मैं किसकी बात करूंगा, पास्ट की बात कर रहा होता हूं। आपका जो ये टर्म है कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी का, ये अगर मुझे एक्चुअल में देखना हो कि भाई ये तो हाइपोथेटिकल हो गया जो आपका सीएलवी था, है ना, बात समझ में आ रही है ना आपको। ये तो मैंने फ्यूचर के लिए देख लिया कि अरे ये बार बार कॉफी पीने आएगा। देखो मैंने यहाँ पर कौन सा वर्ड यूज किया था, ध्यान से देखना। यहाँ पर मैंने क्या बोला था, एक्सपेक्टेड, यानी कि मुझे ऐसी आशा है कि ये कस्ट-, जो, जो ये कस्टमर है ना, ये मेरे प्रोडक्ट पे इतना पैसा खर्च करेगा, ठीक है। ये तो मैंने फ्यूचर प्लान बनाया इसको लेके। लेकिन अगर मुझे देखना हो कि अरे एक्चुअली में कौन कौन सा कस्टमर कितने दिन आया, क्या मैंने उसके ऊपर खर्चा किया और कितना मुझे उससे रेवेन्यू वापस मिला, कितना मुझे यहाँ से फायदा मिला, तो उसके लिए आपका एक टर्म यूज किया जाता है कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी का। बात समझ में आ रही है कि यहाँ से अगर आपका question कुछ भी ऐसा उठा के पूछ लिया जाए, अगर कंपनी को एक्चुअल में किसी कस्टमर का यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी देखनी हो तो कौन सा टर्म यूज करेंगे, सीपी का टर्म यूज करते हैं। अरे बोलो हाँ, क्लियर है। तो इसके बारे में आपका पूरी प्रॉपर जो डेफिनेशन होती है सीपी की वो क्या होती है, it is the difference between, क्या होता है ये आपका difference between the revenues, wait a second, difference between the revenues, यानी कि जो मुझे रेवेन्यू मिल रहा है और उससे हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे कॉस्ट, माइनस कौन सी कॉस्ट करेंगे, associated with the customer relationship, cost associated with the, associated with the customer relationship, with the customer relationship को मैं सीआर लिख दे रहा हूं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। सीआर का मतलब customer relationship. अच्छा, अब ये जो सीपी है, क्या हुआ इसमें, डिफरेंस ऑफ रेवेन्यू, यानी कि मुझे कस्टमर से कितना पैसा मिला उसमें से मैं माइनस कर दूँगा कि मैंने कस्टमर को क्या-क्या यहाँ पर फायदा दिया है। अब यहाँ पर जो चीजें हैं ना, ये आपको लगता है कि जो आपका बस कॉस्ट है किसी भी प्रोडक्ट की वही वाला पैसा माइनस किया जाता है, तो ऐसा है कि इसमें आपका वो पैसा भी माइनस किया जाता है। लेटेस्ट से मैंने एक लैपटॉप खरीदा, बात को समझना ध्यान से, एग्जाम्पल से समझाता हूं आपको। देखो लेट से मैंने क्या किया, लैपटॉप खरीदा, ठीक है ना, कंपनी ने यहाँ पे जब पीछे मुड़ के देखा वहाँ पे कि किन किन कस्टमर ने कौन सा लैपटॉप खरीदा, क्या खरीदा, तो जो लैपटॉप मैंने खरीदा उसके बाद मैंने यहाँ पर, अ, लेट से इस लैपटॉप के ऊपर थ्री इयर्स की वारंटी थी, ठीक है, थ्री इयर्स की वारंटी थी, और फिर एक साल खत्म हुआ, मेरा जो लैपटॉप का कीबोर्ड है वो खराब हो गया, तो उन्हें यहाँ पर दूसरा कीबोर्ड भेजना पड़ेगा क्योंकि थ्री इयर्स की वारंटी है। तो उन्होंने अपना टेक्नीशियन भेजा और यहाँ पे अपना कीबोर्ड उन्होंने मेरा रिप्लेस करा दिया। तो ये जो पैसा है ना, वो यहाँ पर उस पैसे को भी माइनस करते हैं, ठीक है ना, मैंने जितना पैसा दिया उन लोगों को उसमें से वो माइनस करेंगे। ये सब जो उनकी कॉस्ट लगी है, जो कस्टमर सर्विस वो हमें प्रोवाइड कर रहे हैं, उसकी भी यहाँ पर वो क्या करेंगे, कॉस्ट माइनस करेंगे। फिर वो देखेंगे कि अरे मुझे इस कस्टमर से फायदा हो रहा है या घाटा हो रहा है, या फिर ऐसा तो नहीं है कि मैंने यहाँ पर अपना जो है टेक्नीशियन उनको कॉल कर दी और बेसिकली जो फॉल्ट है वो मेरी ही थी कि मैंने क्या किया, इस अपने लैपटॉप के ऊपर कॉफी गिरा दी, ठीक है, मैंने अपने लैपटॉप के ऊपर कॉफी गिरा दी, उन्होंने टेक्नीशियन तो भेजा, लेकिन जब टेक्नीशियन ने, क्योंकि कभी भी आप क्या करते हो, आ, ऐसी कॉल करते हो ना, तो पहले वो चेक करने आता है कि आपके जो सिस्टम में प्रॉब्लम है वो कहीं ऐसा तो नहीं कि एक्सटर्नल प्रॉब्लम हुई हो, आपने गिरा दिया हो। तो अगर आपने गिराया है या फिर आपकी फॉल्ट से खराब हुआ है तो फिर वो सही तो नहीं करेंगे, लेकिन उन्होंने जो टेक्नीशियन भेजा है उसकी तो यहाँ पर उन्हें कॉस्टिंग देनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो वो कॉस्टिंग हटा करके, ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट लगा होगा उसका, वो कॉस्टिंग हटा करके, और फिर वो ये भी देखते हैं कि आप एक हमारे लिए एनोइंग कस्टमर हो गए, यानी कि अब जो है आपकी आदत इतनी गंदी है कि आप इस तरीके के कमेंट भेज रहे हो, तो यानी कि ये मेरे लिए प्रेफरेबल जो है कस्टमर नहीं है, तो मेरे लिए जो इसकी सीपी है यानी कि कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी है वो बहुत कम हो जाएगी, तो मैं अगली साइकिल में इसको ऑफर नहीं दूंगा। मैं ऑफर किसको दूंगा जो अच्छे से यहाँ पे मेरे लिए, मतलब जिसने ज्यादा कुछ यहाँ पे जो एक्चुअल में कंप्लेन थी वो दिखाई है और आ, कुछ चीजें हैं। तो लेट से मैं अब फोन भी बनाती है मेरी कंपनी, लैपटॉप भी बनाती है, तो मैं यहाँ पर अपने फोन को लेकर के उस कस्टमर को टारगेट करूंगा, क्योंकि उसकी डिटेल तो है मेरे पास ऑलरेडी, मेल वगैरह फोन नंबर वगैरह मैंने ले रखा है, तो मैं उसके लिए एक नोटिफिकेशन वगैरह डाल दूंगा कि आपके लिए एक्स्ट्रा टेन परसेंटेज का ऑफ है। तो ये सिनारियो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यहाँ पे सीपी का क्या यूज होता है और सीएलवी का कैसे यूज किया जाता है? अरे बोलो हाँ, ये दोनों टर्म क्लियर हो गए क्या? ये दोनों टर्म समझाने में ही अक्सर जो है तीन चार क्लासेस चली जाती है, लेकिन I hope कि आप लोग समझ गए होंगे बड़े आसानी से ये क्या-क्या होता है। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर आपका जो पिछले साल का question आया था वो समझाता हूं आपको। question देखो ऐसा था कि इन अ सीआरएम सिस्टम, क्या बोला गया था कि इन अ सीआरएम सिस्टम, ध्यान देना कि एक सीआरएम सिस्टम है उसमें जो हाइपोथेटिकल रिटेंशन रेट है, अच्छा हाइपोथेटिकल देखो इन्होंने वर्ड भी यूज किया था, मैंने आपको बताया ना जैसे कि सीएलवी वगैरह जो है, जो भी हम फ्यूचर की यहाँ पे बातें करेंगे ना वो हाइपोथेटिकली यहाँ पे बात हो रही होती है, ठीक है ना, क्योंकि फ्यूचर का तो किसी को नहीं पता, लेकिन तब भी अब कंपनी चलानी है तो हाइपोथेटिकल बातें तो करनी पड़ेंगी। तो किसी भी सीआरएम सिस्टम में जो हाइपोथेटिकल रिटेंशन रेट है, रिटेंशन रेट है, ध्यान से देखना, हाइपोथेटिकल रिटेंशन रेट है वो आपका 1.0 दे रखा है। तो उन्होंने आपसे question पूछा देन सर्वाइवल रेट क्या होगा, then survival rate at the end of three years, survival rate at the end of three years. तो देखो ये आपसे question पूछ लिया। अब ये जो पूरी की पूरी मैंने आपको कहानी समझाई ना, ये तो मैं आपको चुपचाप से सॉफ्टवेयर हिस्ट्री बता के भी आगे चला जा सकता था, लेकिन ये पूरा जो इन्होंने एक question पूछा, इस एक question की वजह से हमें यहाँ से थोड़ा सा चलना पड़ा कि भाई 1982 में इन्होंने पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट दिया, क्योंकि आगे तो हमारा सॉफ्टवेयर कंटिन्यू होगा, लेकिन क्योंकि इन्होंने कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू दी थी और इसी लाइफ टाइम वैल्यू से आपका देखो जब मैंने आपको ये फॉर्मूला कराया कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू का, तो इस लाइफ इस फॉर्मूले में आपको क्या दे रखा है, कहाँ चला गया भाई फॉर्मूला, पता नहीं कहाँ चला गया। देखो फॉर्मूले में अभी मैंने आपको दिखाया था ना जो रिटेंशन रेट था, ये देखो रिटेंशन रेट की भी बात करी है हमने, डिस्काउंट रेट की बात करी है, फिर यहीं से आपका स्टार्ट होता है वो सर्वाइवल रेट क्या होता है वो सब समझना। तो वो सब समझ में आपको तभी आएगा जब आपको ये पूरी कहानी समझ में आती है कि सीएलवी मॉडल क्या होता है, सीएलवी क्या होता है, इसके बाद आपका ये सीपी कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी क्या होता है। अब ये दोनों चीजें आपकी क्लियर हैं, तो अब हम यहाँ पर बात कर सकते हैं रिटेंशन रेट के ऊपर और आपका सर्वाइवल रेट के ऊपर। अब क्योंकि question पूछा गया तो जरूरी थोड़ी अगली बार ऐसा ही question पूछेगा। अब वो आपसे इसका मतलब सीएलवी भी पूछ सकता है, आपसे वो सीपी भी पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है ना। इसलिए हम ये सारी ये सारी चीजें करके जा रहे हैं। I hope कि आपको क्लियर हो रहा होगा। ऐसा नहीं, आपको भी समझ में आना चाहिए कि हम क्या क्या पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं, उसका क्या मतलब है।
ठीक है, चलो अब थोड़ा सा हम यहाँ पे समझते हैं कि क्या-क्या रेट होते हैं अलग-अलग टाइप के। चर्न रेट क्या होता है यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सारे रेट समझाऊंगा, ठीक है ना, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। ये जो अपना सीआरएम सिस्टम है हम पूरा कवर कर लेंगे जो इंपॉर्टेंट है। चर्न रेट क्या होता है ये देख रहे होंगे अभी हम। रिटेंशन रेट आपका क्या होता है ये देखेंगे। सर्वाइवल रेट क्या होता है, ठीक है ना, ये एज इट इज लिख लेना यहाँ पे सर्वाइवल रेट। फिर हम समझेंगे यहाँ पर कि भैया ये जो आपका डिस्काउंट रेट है ये क्या होता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपके सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। चलो एक एक करके देखते हैं, आप ध्यान से आप ये वाली कहानी को और सुनते जाना, ठीक है। पीछे का अगर अभी तक समझ, अब देखो पीछे का पूरा का पूरा क्लियर हो गया है ना, तो फटाफट से हाँ बोलते जाना है, ठीक है। हाँ बोलना भाई बहुत मस्त है। चलो देखो यहाँ पे, तो अब देखो यहाँ पर ध्यान से, ये है आपका चर्न रेट। चर्न रेट क्या होता है ये भी समझते हैं। फिर आपका यहाँ पर रिटेंशन रेट। अच्छा जो रिटेंशन होता है ना, जो रिट-, अच्छा चलो इसका ये भी समझाता हूँ यहाँ से। अब ये जो question आपको पूछा गया ना आपके paper में, बहुत ही ज्यादा लल्लू पंजू question है, इससे ज्यादा लल्लू पंजू question कोई हो ही नहीं सकता। यही question था ना, हाँ। रिटेंशन रेट दे दिया, सर्वाइवल रेट पूछा हुआ है। देखो भाई जो रिटेंशन रेट होता है वही एक्चुअली सर्वाइवल रेट होता है। रिटेंशन और survival rate, survival rate, retention rate को ही जो है सर्वाइवल रेट कहा जाता है। और फिर इसके बाद में आपका एक कौन सा हो जाता है लास्ट वाला, डिस्काउंट रेट, ठीक है ना। क्या हो जाता है ये डिस्काउंट रेट हो जाता है। लिख भी देता हूं एक बार मैं, क्या हो जाता है ये आपका डिस्काउंट रेट हो जाता है। तो अब समझना, ये तो आपका सीएलवी चलो अलग चीज है, हमें कस्टमर अपने यहाँ पर एक्वायर करने हैं उसके हिसाब से फॉर्मूला में लगा दिया, ठीक है। सीपी आपका हो गया, चलो ठीक है, मैंने देख लिया कौन कौन से कस्टमर जो है, कितने कस्टमर मुझे पहले फायदेमंद रहे मेरे लिए, कौन से नहीं रहे। अब देखो यहाँ पर होता क्या है कि मैंने चलो कस्टमर तो यार बना लिया, ठीक है, सब कुछ ठीक है। लेटेस्ट से मैंने अपनी कंपनी के लिए हंड्रेड कस्टमर बना लिए, हंड्रेड कस्टमर बना लिए, लेकिन उसमें हुआ क्या, हंड्रेड में से आपके ट्वेंटी फाइव चले गए, हंड्रेड में से ट्वेंटी फाइव चले गए। इसका मतलब ये जो चर्न रेट है ना, चर्न रेट को एक और नाम से और जाना जाता है एट्री, एट्रीशन रेट करके, ठीक है ना, एट्रीशन रेट इसको बोला जाता है। अच्छा ये भी ध्यान में रखना, अगर आपसे मैंने बोल दिया कि चर्न रेट आपका ट्वेंटी फाइव परसेंटेज है तो बताओ और आपका एट्रीशन रेट क्या होगा, तो वो भी ट्वेंटी फाइव ही होगा, नाम सेम सेम है। देखो अब हंड्रेड में से मेरे ट्वेंटी फाइव कस्टमर मुझे छोड़ के चले गए। अब अगर ये मुझे छोड़ के चले गए हैं तो मुझे जरा एक बात बताओ कि मेरा जो रेट है वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, क्योंकि छोड़ के गए हैं। और जो चर्न रेट होता है या फिर एट्रीब्यूशन रेट होता है, इसका मतलब होता है कि आपका जितने कस्टमर छोड़ के गए हैं, नंबर ऑफ कस्टमर लेफ्ट, देखो number of customer left upon का टोटल कस्टमर क्या हो जाता है, अपॉन का टोटल कस्टमर इनटू में हंड्रेड कर देते हैं, क्योंकि हम रेट की बात कर रहे हैं। तो ये होता है बेसिकली आपका चर्न रेट। तो मैंने बोला मेरे हंड्रेड कस्टमर थे, ट्वेंटी फाइव तो मुझे छोड़ करके चले गए हैं, तो मेरा चर्न रेट क्या हो जाएगा, वेट अ सेकंड, देखो तो मेरा चर्न रेट कितना हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव चले गए, टोटल हंड्रेड थे, हंड्रेड में से तो मेरा चर्न रेट हो गया ट्वेंटी फाइव परसेंटेज।
अब मुझे यहाँ पर एक देखो, तो मैंने कहा चलो चर्न रेट 25% परसेंटेज तो चले गए। अब मुझे जरा एक बात बताओ, ये जो रिटेंशन रेट है या फिर सर्वाइवल रेट है, इसका मतलब पता क्या होता है कि आपके जितने भी कस्टमर थे उतने ही कस्टमर आपके, मतलब जितने कस्टमर थे उसमें से कितने कस्टमर अब आपके रहते हैं। लेट से मैंने हंड्रेड हंड्रेड जो है कस्टमर बनाए थे, एक साइकिल पूरी हो गई, एक साल का वक्त पूरा हो गया, और फिर मेरे पास में अब कितने कस्टमर बचे, सेवेंटी फाइव कस्टमर बचे हैं। तो मैं क्या बोलूंगा, मेरा जो सर्वाइवल रेट है मेरी कंपनी का, या फिर मेरी कंपनी का जो रिटेंशन रेट है, बात ध्यान से सुनना, हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी ध्यान से समझो यार चीजों को, ठीक है ना। सर्वाइवल रेट का मतलब क्या है, जितने लोग मेरे पास में हैं, ठीक है ना, और या जितने छोड़ के चले गए उनको मैंने भगा दिया, जाने दो भाई, ठीक है। जितने बचे हुए, कितने बचे, 25 को 25 लोग चले गए, 25 चले गए, तो 75 बचे। तो मैंने कहा ठीक है यार 75 लोग बचे हैं, आउट ऑफ 100 इंटू में 100 कर दूंगा। जैसे इसमें नंबर ऑफ कस्टमर लेफ्ट करते हैं, इसमें आपका ऊपर क्या आ जाएगा, number of customer retained, number of customer retained, लिख लेना एक बार अपने आप से क्या हो जाएगा, रिटेन्ड अपॉन में आप क्या कर दोगे, टोटल कस्टमर, और इनटू में आप पकड़ा दो 100 को। क्लियर है? तो कितना निकल के आ जाएगा, ये आपका 75% परसेंटेज निकल के आ जाएगा। अरे बोलो हाँ, यहां तक बात क्लियर हो रही है क्या, फटाफट से बताइए। अच्छा, अब ये जो रेट है अगर आप परसेंटेज में नहीं बता रहे हो तो इसे आप रेशियो में भी बता सकते हो। अगर मुझे ये परसेंटेज में नहीं बताना, ये परसेंटेज आपका क्यों लगा है, क्योंकि मैंने 100 का मल्टीप्लाई करा दिया, लेकिन कभी-कभी ये आपका फ्रैक्शन में भी बताते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पर बात करूं 25 बाई हंड्रेड मैंने अगर अकेला कर दिया तो कितना हो जाएगा, ये वन बाई फोर। तो कभी-कभी ऐसा भी बताया जाता है कि वन बाई फोर मेरा चर्न रेट रहा है, तो इसका मतलब समझ दाना, ये आपका किसमें बता रहे हैं, फ्रैक्शन में बता रहे हैं, परसेंटेज की जगह पे। अरे बात समझ में आ रही है ना, ये भिन्न में बता रहे हैं हिंदी में, ठीक है ना, किसमें बता रहे हैं, ये भिन्न में बता रहे हैं। और फिर ये जो आपका है ये कितना हो जाएगा, अगर मैं यहाँ पे परसेंटेज की जगह फ्रैक्शन की बात करने लग जाऊं तो 75 आउट ऑफ 100 यानी कि 25 थ्री जा 25 फोर जा, तो मेरा यहाँ पर थ्री बाई फोर हो जाएगा सर्वाइवल रेट या फिर जो मेरा रिटेंशन रेट है। अरे बोलो हाँ, यहाँ तक बात क्लियर हुई कि नहीं हुई, फटाफट से हाँ बोलते जाओ, चीजें क्लियर हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। और पूरा का पूरा लेक्चर बिल्कुल एक गो में देखना है, नहीं तो आपको चीजें इधर की उधर हो जाएंगी, है ना। जब मैंने आपको सब कुछ जब स्टार्ट किया होगा कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू, तो आपको समझ नहीं आया होगा क्या हो रहा है सर, लेकिन अब आई होप कि आपके माइंड में पूरी चीजें क्लैरिफाई घुस गई होंगी कि कैसे क्या होता है। अब देखो ये जो डिस्काउंट रेट है क्या होता है, अब ये पता चल गया ना, चर्न रेट ये हो गया, डिस्काउंट रेट ये हो गया। तो अगर कभी आपसे पूछ ले कि डिस्काउंट रेट, अब देखो डिस्काउंट डिस्काउंट रेट पर भी मैं आऊंगा, ये समझ लो relation between relation between churn rate, relation between churn rate and जो आपका ये क्या बोलते हैं रिटेंशन रेट, ठीक है ना, रिटेंशन रेट। अब दोनों के दूसरे दूसरे नाम आपको पता है ना, चर्न को क्या बोलते हैं, एट्रीशन रेट बोला जाता है, एट्रीशन रेट, और जो आपका रिटेंशन रेट है इसे सर्वाइवल रेट भी बोला जाता है, ठीक है। तो इनके बीच में रिलेशन क्या होता है, अगर आपका ये परसेंटेज में दिया है, किसमें दिया हुआ है, दोनों रेट परसेंटेज में है, तो रिलेशन ये होता है हंड्रेड माइनस का चर्न रेट, हंड्रेड माइनस का चर्न रेट इक्वल टू क्या हो जाता है आपका रिटेंशन रेट हो जाता है, इक्वल टू हो जाता है आपका रिटेंशन रेट। और अगर आपसे पूछ ले फ्रैक्शन के टर्म में, ये किसके टर्म में रिलेशन होता है आपका? परसेंटेज के टर्म में। और अगर आपका रिलेशन पूछ ले फ्रैक्शन के टर्म्स में, फ्रैक्शन के टर्म्स में हो जाता है वन माइनस का चर्न रेट, वन माइनस का चर्न रेट इक्वल टू हो जाता है आपका रिटेंशन रेट, या फिर इसे रिटेंशन रेट को इधर भेजो, चर्न को इधर भेजो, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है, ये हो जाता है। बात समझ में आई, रिलेशन पता चल गया इन दोनों के बीच में। कभी कुछ ऐसा question पूछ लेगा तो आप दिक्कत में तो नहीं आओगे, ठीक है। अब डिस्काउंट रेट क्या होता है ये बताता हूँ। मैंने आपको बताया, मैंने जैसे किसी कस्टमर को देखा और मैंने देखा रही है तो फ्यूचर में मेरे लिए फायदेमंद है, मैंने वहां पर कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू उसकी देख ली, अच्छी लाइफ टाइम वैल्यू है, तो मैं उसे क्या जाऊंगा, मैं उसे उसे क्या लेके जाऊंगा अपनी तरफ से, मैं उसे लेकर के जाऊंगा डिस्काउंट कि भैया तुम्हारे पास यही है डिस्काउंट है, एक काम करो मेरे सौ रुपए की चीज़ है, मैं तुम्हें डिस्काउंट दे रहा हूँ, ये तुम मेरे अच्छे कस्टमर हो तो मैं तुम्हें ट्वेंटी रुपीज़ का डिस्काउंट दे रहा हूँ और तुम मेरी चीज़ एट्टी में ले लो। तो उस कस्टमर को, उस कस्टमर ने मुझे कितना रेवेन्यू दिया, एट्टी रुपीज़ का ही रेवेन्यू दिया, लेकिन उसकी जगह अगर कोई और कस्टमर खरीदता तो वो हंड्रेड का खरीदता, लेकिन क्योंकि मुझे पता है ये कस्टमर मेरे लिए वैल्यूएबल है, आगे भी इसकी जो लाइफ टाइम है ना वो आगे भी इस चीज़ को यूज़ करेगा बार बार, इसलिए मैंने उसे अस्सी में दिया, क्योंकि अगली साइकिल में फिर से लेगा, फिर से लेगा, तो ये मुझे पता नहीं कितना ज़्यादा प्रॉफिट देता जाएगा आगे चल के, है ना, इसलिए मैंने उसे एट्टी दिया। लेकिन जब मैं पूरा का पूरा देखूंगा ना बैठ के हिसाब किताब, तो उसमें मैं ये भी इंक्लूड करूंगा कि मैंने इसे इतना डिस्काउंट दिया था, तो डिस्काउंट रेट क्या हो गया, हंड्रेड रुपीज़ में ट्वेंटी का मैंने डिस्काउंट दिया, तो ट्वेंटी परसेंटेज का ये आपका डिस्काउंट रेट हो गया। ये हो गया आपका किसमें, परसेंटेज में। अगर मैं फ्रैक्शन की बात करूं तो ट्वेंटी का डिस्काउंट दिया है मैंने हंड्रेड रुपीज पे, यानी कि वन आउट ऑफ फाइव ये जो है मेरा डिस्काउंट रेट हो गया, ठीक है। तो ये अलग चीज है, बाकी इन दोनों को बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। चलिए अब आते हैं अपने यहाँ पर हम question पे। question अपना क्या पूछा हुआ है ना, सीआरएम सिस्टम। इन्होंने बोला कि किसी सीआरएम सिस्टम में हाइपोथेटिकल रिटेंशन रेट है वन। अब इस वन का मतलब समझ रहे हो, ये इन्होंने फ्रैक्शन में दिया है, परसेंटेज में नहीं दिया है। फ्रैक्शन में वन का मतलब क्या है, मेरे जो हंड्रेड कस्टमर थे ना, हंड्रेड में से हंड्रेड कस्टमर मेरे अभी भी हैं, क्लियर है। तो जब मेरे हंड्रेड में से हंड्रेड कस्टमर है, इसका मतलब क्या है, मैं इनको यहाँ पर रिटेन कर पाया, यानी कि मेरा जो सीआरएम था ना वो बहुत मजबूत था, मैंने जो इनको ऑफर्स दिए इनको वो पसंद आए होंगे, ये लोग मेरी कंपनी के लिए लॉयल हैं बिल्कुल, यानी कि हंड्रेड के हंड्रेड कस्टमर मेरे लिए बहुत फायदेमंद, मैं इनके लिए फायदेमंद प्रूव हुआ हूँ, तभी ये मेरे साथ में है, है ना। ये तो लेने देने का पूरा प्रोसेस होता है कि कस्टमर आपका क्या है खुश तो वो आपके साथ में रहेगा, और आप खुश तब होगे जब वो कस्टमर से आपको फायदा मिलेगा। अरे बात समझ रहे हो? तो यहां पर अगर पहले साल में उसने पूरे में पूरे कस्टमर गेन किए हैं तो तीन साल बाद भी उसका जो सर्वाइवल होगा वो भी वन ही रहेगा, क्योंकि अगर मैंने आज हंड्रेड में हंड्रेड कस्टमर गेन कर लिए, बात कौन सी चल रही है, हाइपोथेटिकल बात चल रही है। हाइपोथेटिकल का मतलब होता है एक ऐसी कंडीशन जो कि एग्जिस्ट तो नहीं कर रही है लेकिन ऐसा हो सकता है, ठीक है ना। तो हाइपोथेटिकल कंडीशन तो यही है कि अगर मैंने पहले साल में सौ में से सौ कस्टमर को अपने गेन करके रखा है, रिटेन करके रखा है, तो मैं अगले तीन साल के बाद भी उनको रिटेन करके रखूंगा, बात समझ में आ रही है? बस ये रेट का नाम चेंज करने से कुछ नहीं होता। यहाँ पर अगर वो रिटेंशन रेट अगर लिख देते ना तो आधे बच्चे सही करके आ जाते इस question को, लेकिन सर्वाइवल लिख दिया तो बच्चे कंफ्यूज हो गए होंगे, यहीं पे question छोड़ दिया होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, मैंने पहले ईयर में अगर सारे के सारों को गेन कर लिया तो थर्ड थ्री ईयर के बाद भी गेन कर लूंगा, कितने भी ईयर के बाद मैं गेन कर सकता हूं, यानी कि मेरे पास कैपेबिलिटी है इतनी। चलिए, तो ये आपका कितना हो जाएगा, अगेन वन हो जाएगा थ्री इयर्स के बाद भी। क्लियर है? तो इसका आंसर होगा वन। हाँ, चलो खैर, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ आया कि नहीं आया, बोलो फटाफट से। अगर पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है नहीं हुआ, जो भी है अपना कमेंट में बताना। और अच्छा, मैंने देखा एक दो बच्चों को यहाँ पे सेल्स फोर्स ऑटोमेशन समझ नहीं आया था। देखो, एक दो बच्चों को यहाँ पे जो सेल्स फोर्स ऑटोमेशन है यानी कि एस एफ ए है, ये समझ नहीं आया। क्यों टेंशन ले रहे हो, अभी मैं और बता दूंगा इसके बारे में, ठीक है ना। एक बार फिर से पूरा का पूरा इसे मैं पाँच दस मिनट लेकर के और समझाता हूँ इसके बारे में कैसा क्या होता है, क्योंकि एस एफ ए से क्वेश्चंस बनते हैं, previous year में भी देखे गए हैं, ठीक है। तो ये कराऊंगा, पहले ये चीजें समझ में आ गई आपको। यहाँ से क्वेश्चंस बनने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा, कोई भी रेट आपसे उठा के पूछ ले, कैसा भी question पूछ ले, आपको फंसने की जरूरत नहीं होगी। अरे क्लियर हुआ क्या? फटाफट से हाँ बोलते जाओ, ठीक है ना। गला पता नहीं क्यों दर्द हो रहा है। <coughs> चलो यार ठीक है, फिर आज का <clears throat> सेशन तो यहीं तक एंड करेंगे। और बड़ा चिल्लाना पड़ता है, ये जो कस्टमर रिलेशन वाली क्लास है ना, इसमें सबसे ज़्यादा चिल्लाना पड़ा है मुझे। आ, आ, <clears throat> दो ही लेक्चर लिए हैं अभी इसके मैंने ढंग से, बड़ा चिल्लाना पड़ता है इसमें समझाने में। एक तो मैं भी खो जाता हूँ और पता नहीं ऐसा लगता है कि आपको बार बार बताना पड़ेगा ये चीज़। चलिए खैर, और अच्छे से पढ़ाई करनी है, मेहनत करते रहो तो पता ही है फिर आपको मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट है नहीं। और ये लेक्चर आप कम से कम ध्यान देना, ये लेक्चर आप दो से तीन बार देखोगे, ठीक है, सभी लोग दो से तीन बार देखोगे तो आपके माइंड में सब बैठ जाएगा, फिर बार बार रटना भी नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। रटने की तो वैसे कोई बात ही नहीं है, सब कुछ समझा दिया मैंने। चलिए खैर, इस सेशन को यहीं पे एंड करूंगा फिर। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.